मैं तुम्हारे आधिपुरुष मूवी बेसिकली टीजर कितना घटिया है तो मैंने जितनी बार भी सोचा इसके बारे में मैं बात करूँ मिर पस अक्ष्य में कुछ नया नहीं है जो अल्रीड लोग बात कर चुके हैं तो मैं कुछ और बात करूँगा जो कि एक रावड पे बेसिकली दे कारेक्टर पे और जो इस पिक्चर को या ट्रेलर को जो ट्रीक्टीजर हैं सॉर इसको मैंने देख के मैंने समझा की एक बहुती भेंकर लेवल पे ब्लैक इन वाइट डिविजिन क्रेट किया है कारेक्टर में क्यूंकि रावड का हर फ्रेम जो है उसमें बस जादसे जादा मैं कितना कुरूल या मैं बहुत एविल हूँ बस ये कर रहा है व्याइव बाई पानी मगवाईता ना लाइव दास लिटरी एफ्रेम अधा एक कारेक्टर के इन स्टोरी तेलिंग के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हुँ जब आप एक कारेक्टर को ये कर तुम्हें ऐसे लोग मिलें जिनके पास कोई empathy नहीं है कुछ नहीं है तुम्हें वो कभी शाम को नहीं दिखा कि वो चाय पी रहा है और एकदम से तुम्हें देखा और रहा पीपल डॉन्ट डूदा movies are largely, वो movie कितनी बढ़िया story telling depict करेगी, depend करता है वो कितना ज़्यादा reality से लेती है try to understand, वो कितनी less cartoon से ले रही है और कितना ज़्यादा reality से ले रही है, depend करता है creatively, choice में कि हम movie को कितनी maturity से perceive करना चाहते है अगर हमायन आप एक story बना रहे थे, आपके दिमाग में है कि हम बस बेवकूफ वाली picture बना रहे हैं, वो भी लेज़से 5 साल की बच्चों के लिए, यह 7 साल की बच्चों के लिए, और cartoon movie है, then I understand, आपको कोई फालतों के nuance रूनने की जरूरत नहीं है, आपको basic morality बजाना है, अच्छा बुरा पर खेलना है, और आप रामट को दिखा सकते हो, बहुती evil villain, like, just typical incarnation, embodiment of fucking bad, of evil, I get that, cartoon बना हो, तुम इतना वड़ा 500-600, पता नी कितने करोडों का budget लेते हो, और उसके बाद, the character that you write is the writing standard of a 5 or 6 year old, and here's what my theory is, कोई भी बड़िया movie उठालो, जिसमें antagonist है, protagonist है, और largely उन दोनों के बीच में conflict चल दी, जो कि रमाट, एक्षो में, epitomy है, इसको लेके दे सकते हो, there's a very strong antagonist, इसके वासे बहुत तगड़ी superpowers है, and उसने जिस तरह से gain भी किया है, वो ज्यानी भी है, वो is a proper intellectual, and he has one flaw, that उसको वो, जब अपने से detast नी कर पाता है, on the contrary, म ends up doing something, बहुत जो wrong हो सकते है, and the whole trajectory उस character के रही है, कि वो कैसे उसके लिए, विनाश का एक path create कर देती है, ठीक है, तुमारे सामने दूसरी तरफ है, शी राम, स्टोरी को बताने ही ज़रूद नहीं है, शीराम चैंदर जी, अकर तुम सिंपल बात करो, इंडिया के, क्योंकि मुवी इंडिया में बन रही है, लोगो को पता है, people, everybody knows, Raman, को ऐसा नहीं कि हम पहली बार को जिसान देख रहा है, अबे, अब क्या होगा, अबे, ब्रेक क्य स्टोरी को आगिया, यार, nobody's going to be, like people know, what are the stories, everybody fucking knows, दशारा हुआ है, अबी बी, दिवाली भी आने वाली है, लोगो स्टोरी पता है, हम बच्पन से सुनते आ रहे हैं, the point is, अगर एक movie create रहे हो, तो point ही होना चाहिए, मैं कुछ ऐसा स्पोर करना चाहूंगा, इस स्टोरी में, जो की लोग भाली भांती नहीं जानते, people are not completely familiar with it, and I just don't wanna make a movie out of, for the sake of spectacle, जो भी नहीं है, इसमें, I wish यही होता, the dumbest idea would have been, जो चीज सबको पता, उसको बहुत कूल रूप में दिखाते हैं, that would have probably done very well as well, but चलो चोड़ो, मैं कहना हो, सबसे best चीज क्या होती है, या बहुत better than more, most चीज हैं क्या होती है, वो है कि आप एक idea को देखते हो, और कहते हो, क्या unexplored है इसमें, and अपनी movie में मैं उस unexplored चीज को explore करूँगा, ताकि लोग को एक नया perspective देखा, और लोग को मजा आजा देखने में, एक नया taste लाएं, और एक नया नजरिये से देखे हो उस चीज को, रावण एक character मात उसमें ऐसा है, जो कि जितना जदा शीराम explored हैं, देखे गए हैं, लोग को पता है, बच्पन से story सुनदार हो, भगवान हैं, उतना रावण नहीं है, अकर तुम सिंपल इस picture में क्या करता है, कि writer या जो भी इसका director है, वो कहते हैं, हम heavy focus रखेंगे, starting से, antagonist को build करने के लिए, डार्क नैट मुवी शुरू होती है, antagonist से, एक brand robbery से, try to understand what I'm saying, it establishes first the antagonist, then, तुमारा protagonist को, क्योंकि उसको पहले पिछली मुवी से हम देखते आई रहे हैं, डार्नैट क्या है, just see how complex, how utterly complex and menacing the antagonist is, evil, black and white level पे नहीं है वो, एक confuse तुम्हे भी कर देने level पे है, क्योंकि उसकी कुछ बाते हैं, उसके कुछ कोर्स, उसकी कुछ नजरिये देखने के जिदिगी के ऐसे हैं, कि तुम्हारी morality भी question हो जाती है उसमें, तुम भी सोचने लग जाते हो यार, तुम भी उसकी side आयाते हो कई गई बार, यह होता है एक बढ़िया character, उसको defeat करने के लिए, जितनी फिर तथा, जितनी strength और जितनी भी चीजें लगेंगी, techniques and everything, resolve, वो automatically protagonist को build कर देता है, now protagonist को इस particular story में हम अलड़ी जानते हैं, उसके resolve के बार में, principles के बार में, ideals के बार में, सब कुछ, जो वो given already है, movie पे जब इनसान बैठेगा न, तब वो start ही करेगा वैसे सोचके, protagonist को देखने का, वो तो जानता है सारी चीज़ें, protagonist के बार में, antagonist को अगर तुम build कर सकते हो, nuance कर सकते हो, उसको एक थोड़ा सा अलग तरह character दे सकते हो, कि वो जो भी चल रही, उसकी जीवन में चीज़ें, क्या पता हो सकते हैं, अहंकार हो, क्या पता हो सकते हैं, मिल्दब वो इगो आ गया उसको, कि ओ, मैं थोड़ा सा आप सूपर हीउमन मन गया हूँ, मैं रेपास ये strength मिरे को मिल गई है, इतनी सालों की प्रतिग्या के वाज़ा से, मैं इतना वड़ा ज्यानी हूँ, जो भी है, और एक गलत पत, एक गलत पत पे वो चल गया है, और लोग उसके अगल-गल वाले उसको warn भी कर रहे हैं, ये भी पार्ट है स्टोरी का, वो कोई पागल सा वो नहीं है, black and white character, बढ़ अगर आब उसको build करते हो, तो आप एक थोड़ा nuance ले आते हो story में, story telling में इस चीज़ ले आते हो, और skew पर build करो ना, वो 500 करोड का तुमारा CVFX, CGI सब कुछ, इन दिस इस तप्रोब्लम, भी nuanced, mature storytelling थी, यह जो बाते मैं कर रहा हूँ, जहाँ बे आप यह super level, superhero, super शक्तियां, CGI, VFX, सब secondary और tertiary level पर आजाता है, core में जिंदिकी में हमेशा याद अखना, कोई भी चीज जो आपको fan मना देती है किस चीज का, वो है कहानी पातर की, यानि कि जो भी character है, उसका life का जो भी scene चल रहा है, अगर वो relate मार गए तुम, अगर वो तुम्हारी कहानी बता रहा है, अगर वो तुम्हारी aspirational story बता रहा है, aspirational ही तुम जुनिया में किसको कैसे देखते हो, या क्या भाव हैं, क्या principles हैं, क्या moral codes हैं, अगर क्या sacrifice है, जिसके तुम कहते हो, भाई, hero है ये, अगर वो चीज़ relate कर गए, ये भी relation ही ना एक तरह से, तुम्हें किसी की परिभाशा, hero की क्या होती है, एक, एक, superhuman की क्या होती है, I don't know, Hindi में, word मेरे दिमामें आ नहीं रहा, मैं कुछ पता है उसका word क्या होता है, but you understand, तो तुमने relation मार दिया ना वहाँ पर, तुम कह सकते हो, हाँ, I approve of this, यही तु था, ये है, mature storytelling is about, creating a story, and employing devices of storytelling, जो की, तुम्हारी personal ideologies में घुल जाते हैं, Batman तुम्हारी personal ideology में जीता है, approval तुम्हारा, इसलिए Batman, Kair, या Kael, जो भी word होता है, लोग fan हैं Batman की, एक reason है भाई, Superman की इतने पागल fan नहीं होते हैं, इतने Batman की होते हैं, क्योंकि वो एक moral, एक human level पर जीता है, तुम्हारा approval, codes की level पर, ending dark night की आज तक सठिया जाते हैं, जो लोग देखते हैं, क्या है, self-sacrifice, पूरा के पूरा blame अपने पर ले लेता हैं, क्याता है, because I can take it, that's who I am, सिर्थ तुम्हें पता है, और पुलिस वाले को पता है, emotional level देखो न, पूरी दुनिया कह रही है, ये murderer है, तुम्हें पता है, उसने सब कुछ अपने पर ले लिया, और सब कुछ ले रहा है, because I can take it, ये हुई ना बात, यहां से establish होगा moral approval, जहां पर आप morally आप कह रहे हैं, गरेक्टर को ये हुई बात, दूसरी तरफ आता है antagonist, जो करके काईल, या काईल, जीतना तुम्हारा approval, एक विलन, एक असली विलन, या antagonist का जॉब है, तुम्हें confuse कर देना, उसमें भी, to burrow into your moral, तुम्हारा जितना भी तुम्हें, fortitude बना रखाया, fort है जो तुम्हारा उसमें, वो भी तुम काईल उसमें हो जाएगी, कि या कुछ भी काओ, I can see, बात है, antagonist भी जीता भेर, उसमें भी इज़त आई तुम्हारी, हुसे थे तुम्हें एंड में डिसग्री करो, लेकि तुम्हें उसको इंसान की रद देख रहे हो अब, तुम्हें कहीं पे, कुछ मोवेंट से प्रशंसा भी हो रही है, प्रशंसा भी करते हो तुम्हें उसकी, कहीं पुम्हें एड्माइर भी कर भा रहे हो, किसी लिमिट पे, यही तो है इंसान, रावर जैसा complex character उसको तुम्हु। मतलब वो राइड कर रहा है, उनको हम पता नि किस लेवल की फैंटेसी में बना कि क्या बनाना चाहरे ड्राइगन सोड़ रहे हैं पता नि क्या हो रहा है वो शीराम उनको मार रहा है तीर से वल्लाब पता नि जटायू क्या दिखाएंगे ये लोग इस्टोरी में पता नि क्या बना देंगे उसको अच्छा यह यार लोग वो कर रहे हैं मेरे कुल मिला के पॉइंट यहां पर फिर से ट्रेलर पर वह नहीं करना कि मैं ट्रेलर पर बोलूँ क्योंकि सब बोल चुके मेरे पॉइं इसने नहीं लिख पा रहे हैं तुम उसमें एक दो साल नहीं लगा सकते सिर्फ लिखने पर जिसमें एक एक लाइन एक सीन तुम 200 बार सोचते हो कि हम क्या बढ़िया तरह से दिखा सकते हैं तुम पांच साल लोग पढ़ने के लिए तुम जिंदिगी भर के लिए immortal बन जाओगे अगर तुम पॉल आफ कर देते हो एक अच्छी रमाइड मैं बहुत जेनुवन बात बोल रहा हूं एक अच्छी महाबार होते एक अच्छी रमाइड प्रॉपरली दिमाग उड़ा दे जो जिसकी स्टोरीटेलिंग लेवे जेन जो confrontation के डालोग से हैं भाई script देखो क्या गजब है character art देखो character क्या क्या लिखे दोनों के में तरी depth है characters में अबे depth में ही तुम अच्छी सो ऐसे हैं YouTube पर पढ़े उसको discuss करने है characters को लिखने में टाइम लगता है ऐसी चीज सोचने में टाइम लगता है तुम अब आइडियस पर सच थिंग सच अ थिंग टाइम लगता है अबे तुम रमाइड में वो चीज अगर कर लो तुम ऐसे देखना है story की तरह देखना है और उस पर time दो पढ़ो अगर नहीं है time और जब तक original ideas नहीं आ रहे दिमाग में so creative इंसान का काम ऐसी होता है एक तुम उसको will नहीं कर सकते creativity को कोई deadline नहीं डाल सकता creativity पर आएगी अपने हाँ जो creative इंसान उसको पता है एक दिन potty कर रहो हो कि दम साइडिया चाहेगा phone होगा अब अगल में तो लिखोगे बैटके नहीं तो फिर बार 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 बोलते रहोगे बने आपस कि जाये ना जाये ना चाये ना नहाते वक्त आएगा तुमारा अपास कि यह बाइनरी इसमें ओवर सिंप्लिफिकेशन में रामड बैड है तो बैड है तो क्या कर रहा है अजीब सब्सक्राइब क्या हरका है और हैस्टाइल नौर्डिक वह बना हुआ है लेधर पैन रखी सबने ग्रेको रोमन सोल्जर्स बने वह हैं मौर्डल कॉम्बैट से बाराका उठाया लौर्ड अधर रिंग से और्क्स उठाये उनको कम्माइन मारके रामड के आर्मी बना दी पता नहीं क्या चल ला भाई